आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इंडिया में 108 यूनिकॉर्न स्टार्टअप हैं, जिसमें से एक भी एग्रीटेक के नहीं हैं।
दिल से बुरा लगता है भाई।
तो क्या है इसकी मेन वजह? और अभी के समय पर जो दो तीन बड़े स्टार्टअप एग्रीटेक में जो कंपटीशन में आ रहे हैं और आपको जल्द ही सुनने को मिला कि ये स्टार्टअप यूनिकॉर्न बन चुका है। उसी में से एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही पुराना Agritech startup है देहात, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो में देखें कि देहात कैसे फार्मर्स की हेल्प कर रहा है, बीते दस सालों में कितनी की ग्रोथ हुई, एक अर्निंग कैसे करते हैं, ये किसानों को सर्विसेज क्या प्रोवाइड कराते हैं और एग्रीकल्चर में आने वाले कौन कौन से प्रॉब्लम को इन्होंने सॉल्व किया है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
DeHaat has bagged $115 million in a Series D funding round.
Farmers in India still looking for better linkages of various agri value chain services.
और भविष्य जो है देहात का है।
Despite a $400 billion market, businesses like agri-input companies, bulk buyers, financial institutions still looking for better transparency and direct access to farmers.
देहात एक दिन सबसे आगे जाएगा।
Partnered with 150 plus agri-businesses and growing annually at the rate of 3.5x.
तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में बता देता हूँ। तो कंपनी की स्थापना 2012 में हुई थी। चार आईआईटी और आईआईएम के दोस्तों ने मिलकर साथ में शुरू किया था। देहात का सबसे पहला जो आइडिया आया था वो शशांक कुमार के मन में, जो कि इस कंपनी के अभी सीईओ हैं। तो ये अभी आईआईटी दिल्ली से पास आउट हुए थे। पास होने के बाद इन्होंने दो साल कॉरपोरेट में जॉब किया। जॉब के दौरान ही इन्होंने अपनी जॉब छोड़ दी और अपने गांव आ गए छपरा बिहार में। जब इन्होंने जॉब छोड़ी तो घर वाले उतने खुश नहीं थे, क्योंकि बहुत ही लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। उसके बावजूद में इन्होंने अपने सपने को पूरा करने के लिए उसके काम किया, बहुत सारी चीज़ों को ट्राई किया। फिर उन्हें बाद में रियलाइज़ हुआ कि फार्मिंग के क्षेत्र में किसानों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम को कोई देख भी नहीं रहा है, न उसको कोई सॉल्व करने की सोच भी रहा है। 2012 में आपको पता होगा उतने सारे इंटरनेट, उतने रिसोर्सेज ना होने की वजह से ये फार्मर से मिलने जाते थे खुद से और अपने दोस्तों के साथ, उनके साथ बैठते थे, उनसे पूछते थे क्या दिक्कत आ रही है। तो जब ये खेत तक जब ये किसानों के खेत में जाते थे तो किसान इनको देखकर हंसते थे कि ये क्या प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इतनी बड़ी सरकार है वो कुछ नहीं कर रही है, तो ये छोटा सा बच्चा क्या करेगा। तो शुरुआत के एक दो सालों तक इन्होंने केवल डाटा कलेक्शन पे काम किया। फार्मर के पास जाते थे, उनसे पूछते थे, उनकी प्रॉब्लम को देखते थे, उसको नोट डाउन करते थे। तो शुरुआत के समय पर कोई भी किसान इनके साथ जुड़ने को तैयार नहीं था, क्योंकि इनके ये बहुत ही कम उम्र के थे और उस समय पर इनको एग्रीकल्चर की कोई भी नॉलेज भी नहीं थी। तो कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था, क्योंकि किसान के पास एक ही चीज़ होती है, उनकी फसल। अगर वो ख़राब हो गई तो पूरा साल बर्बाद हो जाता है। तो बहुत ही रिक्वेस्ट, बहुत सारी चीज़ें दिखाने के बाद चौदह किसानों ने इनके साथ जुड़ने का फैसला किया और अपने पूरे खेत में से थोड़ा सा हिस्सा इनको दिया कि आप इस जगह पे हमें रिज़ल्ट दिखाइए, फिर हम आप उसके बाद हम सोचेंगे। तो उन्होंने पूरी मेहनत की, जितनी भी चीज़ें उन्होंने सीखी थी उसको अप्लाई किया और उस जगह पे उन्होंने बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट ला के दिया। इतनी अच्छी खेती देखने के बाद तो किसान बहुत ही खुश हुए और धीरे धीरे करके ये पूरे बिहार में सभी किसानों के नज़र में आ गए। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा इस कंपनी के वैल्यूएशन के बारे में बता देता हूँ। तो शुरुआती के चार पाँच सालों तक ये बिल्कुल ही प्रॉफिटेबल नहीं थे। जो भी इनको प्रॉफिट होता सब कुछ ये अपने सर्विसेज में फार्मर को हेल्प में लगा देते थे। तो अभी 2018 के बाद उन्हें अच्छी खासी फंडिंग मिली है। अभी की वैल्यू जो कंपनी की है छः सौ पंचानवे मिलियन डॉलर। तो ये नंबर अचीव करके ये इंटर कर चुके हैं सेमी यूनिकॉर्न में और जल्द ही ये कंपनी यूनिकॉर्न भी बन जाएगी जैसे ही वन बिलियन का आंकड़ा जो ये टच करती है। उसके बाद ये कंपनी कौन कौन सी सर्विसेज ऑफ़र करती हैं कौन कौन सी ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। तो फार्मिंग में मेजर एट फैक्टर हैं जिन पे इन्होंने काम किया है। सॉइल टेस्टिंग, ये आपके मिट्टी के बारे में सॉइल टेस्ट करके बता देंगे कि आपकी मिट्टी में कौन कौन से न्यूट्रिएंट की कमी है या कौन से फर्टिलाइज़र आपको यूज़ करने चाहिए। फार्म टैगिंग, आपको सैटेलाइट मैपिंग की सुविधा देते हैं। क्रॉप प्लानर, पूरे साल का क्रॉप कैलेंडर बना के देंगे। वेदर अलर्ट, जो कि सैटेलाइट के माध्यम से आपको बता देंगे इनके ऐप पे कि बारिश कब होने वाली है, मौसम कैसा रहने वाला है चौबीस घंटे पहले। उसके बाद अगली सर्विसेज देते हैं क्वालिटी इनपुट। इनका खुद का एक वेंचर है, खुद की इनपुट की अलग अलग फर्म्स हैं और पूरे बिहार में, उड़ीसा में, झारखंड में, यूपी में इनके अलग अलग आउटलेट भी खुले हुए हैं जहां से किसान क्वालिटी सीड परचेस कर सकते हैं। ये अपने ऐप के माध्यम से भी सीड और फर्टिलाइज़र की डिलीवरी की सुविधा देते हैं। कनेक्ट विथ एक्सपर्ट, ये कृषि सलाह भी देते हैं। एडवाइजरी के रूप में एक्सपर्ट से ये बात कराते हैं अगर किसी किसान को ज़रूरत पड़ी तो। क्रॉप इंश्योरेंस, क्रॉप की इंश्योरेंस की गारंटी लेते हैं। और मंडी रेट, आप इनकी ऐप के आपके एरिया में मंडी का क्या भाव चल रहा है वहाँ पे जाके इजीली देख भी सकते हैं। तो ये मेन जो एट सर्विसेज ये प्रोवाइड कराते हैं जिसमें फार्मर की काफ़ी हेल्प होती है। उसके बाद अगले स्लाइड में हम बात कर लेते हैं कि ये कौन से मेजर प्रॉब्लम को सॉल्व किए हैं। तो एग्रीकल्चर में सबसे बड़ी जो फार्मर के साथ समस्या आती है वो बिचौलियों की आती है। किसान मेहनत करके एक फसल उगाता है और उसको अच्छा रेट नहीं मिल पाता तो बहुत दिक्कत आती है। तो इन्होंने उस चीज़ को ख़त्म कर दिया बिल्कुल ही। तो इन्होंने अपनी ऐप के माध्यम से फार्मर को, माइक्रो एंटरप्रेन्योर को और बायर्स को, जो इंडस्ट्रियल बायर होते हैं, उनको एक साथ लेकर आए हैं ताकि किसी भी बीच के आदमी को फ़ायदा बिल्कुल ना पहुंच पाए। फार्मर डायरेक्ट अपने बायर से बात कर पाए, जो भी मार्केट में रेट चल रहा है उसको असली रेट मिल पाए। इन्होंने माइक्रो एंटरप्रेन्योर को बहुत बढ़ावा दिया है। जैसे अभी बड़े बड़े जो आउटलेट हैं दूसरे कंपनी के, उसी प्रकार इन्होंने अपने सीड के, फर्टिलाइज़र के, पेस्टिसाइड के आउटलेट खोले हैं। लगभग ये सोलह स्टेट में फैल चुके हैं और धीरे धीरे ये एक्सपेंड कर रहे हैं। अगर आपके क्षेत्र में देहात आ चुका है तो आप इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं कि मैं देहात का फ्रेंचाइजी या फिर आउटलेट खोलना चाहता हूँ, तो आप तो वहाँ पे आपके कॉल के माध्यम से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। उसके बाद ये बताते हैं कि हम फाइव ए के माध्यम से फार्मर को एम्पावर कैसे करते हैं। सबसे पहला ए है जो एक्सेस टू क्वालिटी इनपुट, जो भी क्वालिटी सीड फर्टिलाइज़र होते हैं वो प्रोवाइड कराते हैं। दूसरा है access to affordable insurance, crop insurance ये देते हैं। तीसरा है एक्सेस टू फॉर्मल क्रेडिट। चौथा है एक्सेस टू एक्शनेबल एडवाइजरी और पांचवा है एक्सेस टू प्रॉफिटेबल मार्केट। ये है फाइव ए जिन्होंने काफ़ी सही तरीके से इस पे काम किया है और फार्मर भी इनकी सर्विसेज से, इनके इंश्योरेंस से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हैं। तो ये था देहात का बिजनेस मॉडल। आई होप थोड़ी सी जानकारी आपको मिली होगी। मैंने बहुत ही कम स्लाइड में समझाने की कोशिश किया है। So thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। अन्य किसी टॉपिक वीडियो देखना चाहते हो भी हम कमेंट करके बता सकते हैं। मिलेंगे आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।